नमस्कार दोस्तो वैशनभी और्गेनिक डेवी फोर्म में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे प्रकृति का खजाना अनमोल असियमित है इसमें अनेक एसी बनस्पतिया पाया जाता है जो चमतकारिक गुनों से भरपूर होते हैं यह चमतकारिक जड़ी बूटिया और पेड़ पौधे हमारे आसपास में ही होते हैं लेकिन जानकारी के आभाव के कारण हम उसके गुन और फायदे से बंचित रहते हैं यह बनस्पति को साटे के नाम से जानते हैं इसका संस्कृतिक नाम वर्साबू है वर्सारितू से पहली बारिश में ही यह बनस्पति अपने आप उगाती है और सरवत्र फैल जाती है इस जंगली बुटी पुनरवा की एक पर जाती है यह पुनरवा तो नहीं है लेकिन इसके गुन पुनरवा से मिलते हैं इसे ज्यादा तर लोग साटे के नाम से जानते हैं इसके पत्ते, गोल, मांसल तथा रसभरित होते हैं इसे बिस्खपरा, बर्शाबू, इसका हिंदी नाम है इंगलिस में ट्रिया, मेनिया भी कहते हैं बिस्खपरा का फुल अर्थ होता है शरीड में जमा हुए मुल, रुपी बिस को पुरी तरह से बाहर निकाल देना यहां बहुत ही कोमल होता है यह थोड़ा खटा और नमकीन होता है इसके पत्ते का साग बना कर खाया जाता है इस बनस्पति का गुन मुत्रल है मुत्रन होने से मुत्र और गूर्दे की समस्या से पसूओ और इंसानों को छुटकारा दिलाता है इसके पत्ते का रस दस से बीस मिली ग्राम पीने से किडनी समस्या में फायदा पहुँचता है आरवेद के अनुसार इसके गुन का बात करे तो विस्खपरा मुत्रन स्वेंगन और चेरेंगन होता है यह विश को मिटाता है कुष्ट में लावकारी होता है इसके सेवन से पसू और मनुस्यों में भूक बढ़ती है और रोग परतिरोधक छमता बढ़ता है इसके मुत्रल गुन के कारण गुर्दे की पत्थरी और मुत्र संबंदित बिमारी में काफी कुछ काम आता है इसके सेवन से गुर्दे की कमजोरी की समस्या खत्म हो जाती है इसके सेवन से यक्रीत की कमजोरी दूर होती है और यक्रीत मजबूत होता है इसके अलावा सरीर के किसी भी प्रकार के सूजन में भी यह फायदा करता है इसके सेवन से सरीर के कमजोरी दूर होता है इसके पत्ते का काढ़ा पीने से साग बनाकर खाने से अंदरूनी सूजन खत्म हो जाता है इसके पत्ते का लेप लगाने से बाहरी सूजन भी सरीर का खत्म हो जाता है दोस्तो इसके सेवन से पसुओं और मनुस्यों में जो इसके पतियां हैं उसके पीछ कर लेप लगाने से घाव सिक्र भरने लगती है नमक और पानी बिना मिलाए इसकी पतियों का साग बना कर कुछ दिनों तक लागातार नीमित रूप से सेवन करने से गुद्दे की समस्या दूर होती है और खिटनी मजबूत बनती है पत्री में भी यह बहुत ही लाभकारी होता है दोस्तो मनुस्यों और पसुओं के लिए बहुत ही भायदेमंद और बहुत ही कारगर जो है पोधा है धन्यवाद इसका इस्तमाल करें निरोगर